अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आई होप सो खैरियत से होंगे। Welcome back to your English lecture. Dear student, आज के इस लेक्चर में हम जो हमारा यूनिट चल रहा है Why Boys Fail in College, उसके हम जो क्वेश्चन आंसर है उन्हें डिटेल में डिस्कस करेंगे। और इस लेक्चर के बाद जो इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट साइनोनियम्स हैं, प्लस जो इसकी एक्सरसाइज के क्वेश्चन आंसर हैं और प्लस जो इसमें से एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर बन सकते हैं वो आपके साथ शेयर कर दिए जाएंगे। तो आए हम जो हमारा आज का लेक्चर है उसे स्टार्ट करते हैं। इसका जो हमारा पहला सवाल इसकी एक्सरसाइज में दिया गया है, according to the author there are some boys who fail because they do not try, who are they, can we help them. ये पहले पैराग्राफ में से है कि जो मुसन्निफ है उसने ये बताया है कि कुछ लड़के ऐसे होते हैं जो फेल हो जाते हैं, वो कौन है और हम उनकी क्या मदद कर सकते हैं। उसने बताया कि वो वो लोग हैं, ये वो लड़के हैं जो खुली किताब के सामने बाकी लड़कों के निस्बत ज्यादा वक्त गुजारते हैं, लेकिन ये अपना वक्त यूजलेस कामों में देते हैं। कभी पेंसिल शार्प कर ली, कभी किताबों को तरतीब दे ली, कभी किताबों की सफाई कर ली, और इस किस्म की परेशानी से ये खुद को खुद ही निकाल सकते हैं, कोई और इनकी किसी किस्म की मदद नहीं कर सकता। दूसरा सवाल है, how does mistaken ambition on the part of a boy and their parents lead to the failure of the boy. कि अगर किसी लड़के को उसके वालिदैन किसी ऐसी तरफ लेके जाना चाहते हैं जिसमें उसे दिलचस्पी ही नहीं है, तो इसमें इससे क्या असर हो सकता है। तो बेटा हमने डिटेल में पढ़ा था कि जब किसी ऐसे एम्बिशन की तरफ, ऐसे मकसद की तरफ, ऐसे कैरियर की तरफ जो बच्चे को पसंद ही नहीं है, उसके वालिदैन जबरदस्ती उस पर ठोस देते हैं, वहां पे फिर बच्चा अपनी एबिलिटी नहीं दिखा सकता और डेफिनेटली वो उस फील्ड में नहीं चल सकता, फेल हो जाता है। तीसरा सवाल है, there are some boys who have done well at school but fail to make their mark at college. Who are they? Do you have such boys in college in your country? अब वो ये कह रहा है कि कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो स्कूल में अच्छा परफॉर्म करते हैं लेकिन कॉलेज में नहीं कर सकते। क्या आपके इर्द गिर्द इस किस्म के तालिब इल्म पाए जाते हैं? ये वो तालिब इल्म होते हैं जिनका स्कूल में एकेडमिक रिकॉर्ड बहुत ब्रिलियंट होता है, शानदार होता है, लेकिन जब ये कॉलेज में आते हैं तो ये वहां पे भी वही रूटीन अपनाए रखते हैं जो इनकी स्कूल में थी, जिसकी वजह से इनका जो एकेडमिक रिकॉर्ड है वो उस लेवल पे नहीं पहुंच सकता जिस लेवल पे ये स्कूल में थे। इस किस्म के स्टूडेंट हर जगह पाए जाते हैं, पाकिस्तान में भी, यूरोप में भी, आप कहीं पे भी चले जाएं स्टूडेंट स्टूडेंट ही होता है, वो हर जगह ही पाया जाता है। नेक्स्ट है, how does financial pressure lead to the failure of the student describe in the lesson, do you have similar cases in your country. कि किस तरह जो माली मसाइल होते हैं वो भी बच्चों की नाकामी का सबब बनते हैं। क्या आपके मुल्क में इस किस्म के मामलात हैं? देखें, हमने इस लेक्चर में, सॉरी इस चैप्टर में डिटेल में पढ़ा है कि जब आप फाइनेंशियली बेटा स्ट्रॉन्ग नहीं होते तो आपको क्या करना पड़ता है, आपको अपनी पढ़ाई के अखराजात के लिए कमाना पड़ता है। और फिर जब आप कमाने लगते हैं, जैसे मैंने बताया था कि जब आपका अर्निंग का प्रोसेस लर्निंग से पहले स्टार्ट हो जाता है तो उसकी वजह से आप जो लर्निंग को टाइम देना होता है नहीं दे सकते और आपकी पढ़ाई काफी हद तक मुतासिर हो जाती है। इस किस्म के स्टूडेंट भी हर जगह पाए जाते हैं।
अगला सवाल है, to what extent does the question of health lead to the failure of the college? How far can the college authorities with their medical officer help student in such cases? कि जो सेहत है ये तालिब इल्मों की कारकर्दगी में किस हद तक अहमियत है, अहमियत की हामिल है, और कॉलेज की अथॉरिटीज और जो डॉक्टर है वहाँ का उसके दरमियान किस की तरह की हम आहंगी होनी चाहिए। जब तक आप फिजिकली फिट नहीं होंगे आप पढ़ाई भी उसमें अच्छी तरह से परफॉर्म नहीं कर सकेंगे। इसलिए कॉलेज के स्टाफ को चाहिए कि वो कॉलेज के डॉक्टर के साथ हमेशा राब्ते में रहे, कोऑर्डिनेशन में रहे, ताकि अगर कोई इस किस्म का केस हाईलाइट हो तो उसे फौरन जज करके, डायग्नोज करके उसका जो मैक्सिमम पॉसिबल सोल्यूशन है वो कर लिया जाए और फेलियर से बचा जाए। What place would you accord to sportsman in college? इनकी कॉलेज में कोई जगह नहीं होती, इन्हें चाहिए कि ये कॉलेज से निकलें और जाके किसी प्रोफेशनल स्पोर्ट कोचिंग को चूज करें, क्योंकि आगे इन्होंने इसी में जाना है, फिर ये स्टडी की तरफ इतना ध्यान ना दें। There are some student who join college for the fun of it, should they be allowed to stay? इन्हें एक दफा बेटा आप दुनिया के आसरे पे छोड़ दें ताकि इन्हें पता चल जाए कि दुनिया जो है ये फन की जगह नहीं है, यहाँ पे आपको लर्निंग करनी पड़ती है, लर्निंग के बाद फिर अर्निंग करनी पड़ती है। अगर आप इस प्रोसेस को नहीं मानते तो very sorry to say you are not able to live in the college and even not in the world. तो ऐसे स्टूडेंट की कॉलेज में जगह नहीं है। डियर स्टूडेंट, आज के लिए इतना ही। आपसे मुलाकात होगी अगले लेक्चर में नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।